अगर आप भी देसी खाने के शौकीन हो और देसी खाने में अगर घी ना हो तो कुछ बात बनती नहीं है। अगर देसी घी की बात आई तो राजस्थान, हरियाणा और पंजाब सबसे फर्स्ट में आता है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा देसी घी बनता है और खाया भी जाता है। अगर आप भी देसी घी के शौकीन हो और स्टोर करके रखना चाहते हो, बिल्कुल भी आपका घी ख़राब नहीं हो, तो आज का वीडियो आपके लिए है। नमस्कार, मेरा नाम sitakumawat और मेरे चैनल sitascooking में आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। ये देसी घी मैं गाँव से लेके आई हूँ, ये घर का घी है। ये घी को हम स्टोर करके रखेंगे क्योंकि कई दिनों तक हमें घी चलाना रहता है, इसके लिए घी में बदबू नहीं आई और घी ख़राब नहीं हो। इसका मैं आपको बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाली हूँ। इस तरीके से अगर आप घी स्टोर करके रखोगे तो आपका घी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और एक साल भर तक आप घी को स्टोर करके रख सकते हो और जैसे चाहिए आपको वैसे घी आप इंजॉय कर सकते हो। अभी क्या करना है, एक बड़ा बर्तन लेना है, स्टील का बिल्कुल भी नहीं लेना है, एल्यूमिनियम का बर्तन लेना है आपको। बड़ा बर्तन हो तो अच्छा रहेगा क्योंकि हमें गर्म करने में आसानी रहेगी। गैस के ऊपर रख देंगे बर्तन को और जितना हो सके बोतल में से घी निकाल लेना है हमें, हाथ से जितना हो सके उतना निकाल लेना है। अगर आपके यहाँ धूप अच्छी आ रही हो तो ये बोतल को आप धूप में रख दीजिए तो आसानी से पूरा घी निकल जाएगा। अगर आपके यहाँ धूप नहीं आ रही हो तो जितना हो सके उतना हाथ से दबा दबा के ये देखो इस तरीके से घी निकाल लेना है। और बाद में जो बचा रहेगा उसका भी तरीका बताऊंगी मैं आपको। अभी जो घी नहीं निकल रहा है उसके लिए क्या करना है, एक दूसरे बड़े बर्तन में पानी गर्म करना है। नॉर्मल पानी हम पीते हैं उससे थोड़ा गर्म पानी करेंगे और चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके ये बोतल में घी है वो घी के ऊपर यानी बोतल के ऊपर पानी डालना है। तो थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो ये घी गर्म हो जाएगा और नीचे पिघल के एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। आप देख सकते हो दो तीन मिनट तक किया मैंने ये काम तो घी अच्छे से पिघल गया है, आप देख पा रहे हो। अभी ये घी को निकालेंगे तो आसानी से पूरा घी निकल जाएगा। और बोतल को हम गर्म करेंगे डायरेक्ट गैस पे, तो बोतल हल्की रहती है, प्लास्टिक हल्की रहती है तो पिघल के घी में मेल्ट हो सकती है और हमारे शरीर में नुकसान हो सकता है। आप देख सकते हो दोनों बोतल को मैंने पानी में ऐसे हल्का हल्का गर्म किया तो घी मेल्ट हो गया है। अभी पूरा घी आसानी से निकल जाएगा, आप देख सकते हो अच्छे से पूरा घी निकल गया है, बिल्कुल भी नहीं रहा है। अगर थोड़ा बहुत रह जाए उसका भी उपाय बताऊंगी मैं। घी स्टोर करके रखने का बर्तन कैसे साफ करते हैं, बोतल में से कैसे निकालते हैं, उसका ट्रिक भी बताऊंगी। उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना है। पूरा घी निकालने के बाद में गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देना है और स्लो गैस पे घी को अच्छे से गर्म होने देना है। जैसे जैसे घी गर्म होगा वैसे वैसे ये झाग ऊपर आ जाएंगे और आप देख सकते हो थोड़ा बहुत इसमें छाछ या पानी रह जाता है तो उसका ही झाग बन जाता है। तो ये छाछ और झाग अगर घी में ज़्यादा दिन तक रह जाएगा तो आपके घी में बदबू आ सकती है और ख़राब हो सकता है, खाने लायक रहेगा ही नहीं। अभी आप देख सकते हो घी गर्म होने के बाद में दो मिनट बाद में इसके ऊपर देखो कितने सारे झाग आ गए हैं। तो इसे झाग को पूरा को अलग कटोरी में निकाल लेना है। आप देख सकते हो चम्मच से पूरे झाग को निकाल लेना है। पूरा झाग एक बार निकल जाए उसके बाद में एक बार गैस को एकदम स्लो से थोड़ा हाई कर देना है ताकि ये एकदम से घी ऊपर आए और नीचे जो झाग पानी वगैरह बैठ गया है वो भी ऊपर आ जाए। ये देख सकते हो एक कटोरी जितना मैंने इसमें झाग निकाला है, यानी चार लीटर घी में से एक कटोरी जितना झाग निकला है। तो आप देख सकते हो आपका इतना सारा घी ख़राब हो सकता है, आप देख पा रहे हो। अब ये घी एकदम क्लीन हो गया है, बिल्कुल भी पानी छाछ वगैरह कुछ भी नहीं है इसमें। आप देख सकते हो कितना अच्छे से क्लीन हो गया है, एकदम कांच की तरह दिख रहा है घी में कि बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है। अभी घी को ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद में ही दूसरे बर्तन में निकालेंगे। घी ठंडा हो रहा है तब तक हम ये बोतल में थोड़ा बहुत घी अगर रह भी जाता है बाद में भी, पानी में गर्म करने के बाद में भी अगर थोड़ा बहुत रह जाता है तो उसका भी मैं बहुत ही अच्छा तरीका बता रही हूँ। थोड़ा गर्म पानी लेंगे और ये बोतल में थोड़ा सा एक गिलास जितना डाल देंगे और ढक्कन लगा के बोतल को अच्छे से हिलाएंगे, क्योंकि घी इतना महंगा है, देसी घी कहाँ मिलता भी नहीं है। अगर मिल जाए तो हम बूंद की बूंद घी को काम में लेना चाहेंगे। आप देख सकते हो पानी के यानी बोतल के अंदर मैंने पानी डाल दिया है और अच्छे से बोतल को हिलाएंगे तो ये पूरा घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और ये घी हमारा पूरा काम में आ जाएगा। आप देख सकते हो बिल्कुल भी कहीं पे भी घी का एक बूंद भी नहीं लगा हुआ है और पूरा घी मेल्ट होके पानी में मिक्स हो गया है। अब ये पानी को एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप देख पा रहे हो। अभी सोचोगे ये घी का पानी का क्या करेंगे, उसका भी मैं जुगाड़ बता दूंगी आपको। बहुत ही गजब का तरीका है। फ्रेंड्स, आज का मेरा तरीका आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि वो भी मेरी तरह अगर बोतल में घी लेके आए और दूसरी जगह लेके जाए सफ़र में कहीं पे भी दूर, तो आप उसको भी आप ये तरीका बता सकते हो। ये देख सकते हो दोनों बोतल का पानी मैंने गर्म करके इसमें डाल के अच्छे से कटोरी में निकाल लिया है। अभी इसको क्या करेंगे, या तो आप सब्जी की जो ग्रेवी वाली सब्जी बनाते हो उसमें ये पानी को डाल सकते हो। अगर ग्रेवी वाली सब्जी में आपको काम में नहीं लेना है तो आटा गूंदने में काम में ले सकते हो। मैंने आटा गूंदने में काम में ली है, बहुत ही गजब का तरीका है। रोटी एकदम सॉफ्ट बनेगी, एकदम नरम बनेगी और बहुत ही अच्छी लगेगी, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। आप देख सकते हो ये पानी से मैंने आटा गूंद के तैयार कर लिया है, बहुत ही गजब का आटा लगता है। अगर तरीका अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। इधर हमारा घी भी अच्छे से ठंडा हो गया है, पूरा ठंडा भी नहीं करना है, हल्का हल्का गर्म रहेगा तो चलेगा। अभी हमें जिस भी बर्तन में घी को अलग निकालना है वो बर्तन को आपको अच्छे से धो के सुखा के लेना है, बिल्कुल भी उसमें पानी वगैरह नहीं रहना चाहिए। सूखा बर्तन रहेगा तो कई दिनों तक यानी साल भर से भी आप ज़्यादा घी को स्टोर करके रख सकते हो और वैसा का वैसा घी रहेगा आपका। अभी पूरे घी को छान लेना है, आप छन्नी से भी छान सकते हो या फिर सूती पतला कॉटन का कपड़ा हो तो उससे भी आप घी को छान सकते हो। अभी थोड़ा सा चम्मच से एक बार निकालेंगे क्योंकि बर्तन भरा हुआ है तो हमें उठाने में आसानी रहेगी। थोड़ा सा मैंने चम्मच से पहले छान लिया था, अभी बर्तन से पूरा डायरेक्ट छान लेंगे। ये देख सकते हो बिल्कुल भी उसमें कचरा वगैरह कुछ भी नहीं है, झाग वगैरह अच्छे से क्लीन हो गया है। दो बर्तन में मैंने घी निकाल लिया है, एक बर्तन को भर लिया है और दूसरे बर्तन में मैंने जो बचा था वो इसमें निकाल लिया है। अभी आपको इसको ठंडा होने के बाद में ही इसको ढक्कन लगाना है। आप देख सकते हो ठंडा हो गया है, अभी ढक्कन लगा देंगे। अभी आपको घी जब भी निकालना हो तो उसमें आप साफ़ सुथरी चम्मच से घी निकालें और तुरंत डब्बा को बंद करके रख दीजिए। घी निकालते समय आप दो तीन बातों का ध्यान रखेंगे। हाथ एकदम धो के सुखा के और चम्मच भी एकदम सूखी होनी चाहिए और वो भी साफ़ सुथरी होनी चाहिए। और घी छान के ढक्कन लगाते समय आपको ध्यान देना है कि घी गर्म तो नहीं है। अगर घी गर्म रहता है और ढक्कन लगा देंगे गरम गरम घी में तो वो एकदम पसीना आ जाता है और वही पानी वो घी में मिक्स हो जाता है, तो उसकी वजह से भी घी खराब हो सकता है। इसके लिए आपको ध्यान दे के ही ढक्कन लगाना है और रखना है। अभी आप सोच रहे हो कि घी तो गर्म कर लिया है, लेकिन ये बर्तन कैसे साफ़ होगा, इतना चिकनाहट है, वो कैसे ख़त्म होगी। तो आपको क्या करना है, जैसे नॉर्मल रोटी का आटा लगा हुआ रहता है वो आटा लेना है। सूखा आटा भी आप ले सकते हो, सूखा आटा से भी इसके अंदर डाल के हाथ से मिक्स करके आप ले सकते हो। लेकिन अगर गीला आटा है तो वो भी इस तरीके से अगर आप ये बर्तन के अंदर इसे रगड़ लोगे तो पूरा घी आटे के लग जाएगा और आपकी रोटी भी अच्छी बन जाएगी और ये आपका बर्तन भी एकदम क्लीन हो जाएगा। आज का मेरा तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूले और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। चैनल पे पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।